साकार करने में जुटे कर्मठ, जुझारू और बेबाक मुख्यमंत्री bhupesh baghel का।
सीएम साहब, open mic chhattisgarh में स्वागत है आपका।
जी नमस्कार, धन्यवाद।
अगर हम कहें कि हम इस वक्त देश के सबसे लोकप्रिय कांग्रेस नेता को सुन रहे हैं तो क्या हम गलत कहेंगे?
वो अपना अपना दृष्टिकोण है। लोकप्रिय तो बहुत लोग हैं और यदि स्टेट के हिसाब से भी कहेंगे तो मुझसे सीनियर भी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी हैं और फिर सिद्धारमैया जी अब दूसरे बार फिर से मुख्यमंत्री चुने हैं। तो लोकप्रियता का पैमाना कहना बड़ा कठिन है और ये निर्णय तो मैं आप लोगों पे छोड़ता हूँ, जनता पे छोड़ता हूँ।
किशोर का ये सवाल मुझे लगता है इसलिए भी था बघेल साहब, क्योंकि छत्तीसगढ़ अकेला प्रदेश है जहां विधानसभा चुनाव में हमें पहले से पता है कि मुख्यमंत्री का चेहरा कौन है।
नहीं नहीं, आपको राजस्थान में भी पता है,
हमें नहीं पता, हमें नहीं पता, नहीं पता।
आपको नहीं पता?
राजस्थान में तो बिल्कुल नहीं पता।
बिल्कुल चेहरा वही है, गहलोत जी हमारे सीनियर लीडर।
जो सीएम है वही चेहरा बन के जाएगा।
अमूमन ये होता है, जिस खासकर कोई भी पार्टी हो, आप चाहे कांग्रेस कहिए या भारतीय जनता पार्टी, मुख्यमंत्री ही अमूमन चेहरा बनाया जाता है। जहां सत्ता में नहीं रहते तो फिर वो फिर सामूहिक नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाता है।
तो हमें मान लें कि इस साल पार्टी आप ही के चेहरे पर चुनाव लड़ने जा रही है विधानसभा चुनाव।
ये काम हाई कमान का है, वो डिक्लेयर करते हैं नहीं करते हैं, कब करते हैं, तो वो हाई कमान का है। ये सवाल मुझसे ना न पूछ के हाई कमान से पूछा जाना चाहिए।
अब आप अपनी बात से मुकर रहे हैं। अभी आपने कहा जो मुख्यमंत्री का चेहरा होता है वो ही मुख्यमंत्री बनता है।
मैं परंपरा की बात कर रहा हूं मैं, लेकिन घोषणा तो हाई कमान ही करते हैं। पहले भी जो चेहरे हुए हैं तब भी हाई कमान ने ये घोषणा की। एक आध बार देखिए कि कैप्टन अमरिंदर सिंह जब मुख्यमंत्री नहीं थे तब भी उसके चेहरे को सामने रख के चुनाव लड़ा गया था पंजाब में पिछले समय। तो ऐसे वो आ, मैं समझता हूँ वो रेयर ही है। लेकिन राष्ट्रीय राजनीतिक दलों में तो इस प्रकार से होता है कि जो सत्ता में रहते थे उसके हिसाब से, लेकिन अब मध्य प्रदेश में होता है कि नहीं होता है देखने की बात है।
मध्य प्रदेश में तो सत्ता आपको मिली थी, तो वो
ना ना, मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूं, शिवराज सिंह जी के चेहरे होंगे भारतीय जनता पार्टी के नहीं होंगे, ये मैं कह रहा हूं।
चलिए, तो फिर छत्तीसगढ़ में तो ये मान ही लेते हैं कि कांग्रेस आपके चेहरे पर चुनाव लड़ रही है, लेकिन लोग ये कह रहे हैं कि बघेल साहब राम के नाम पर लड़ रहे हैं।
देखिए, हम लोग कभी अपने आदर्श पुरुष पुरुष हैं या जिसे ईश्वर मानते हैं, जिस पे आस्था रखते हैं, उसके नाम से वोट नहीं मांगते। राम हमारा आस्था का है, आस्था हम सबके आस्था राम पे है। राम का ननिहाल है, इसलिए हम हम लोग तो भांचा राम के रूप में जानते हैं, यहाँ वनवासी राम के रूप में जानते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा समय उन्होंने काटा। सबरी के राम, सबरी माता यहीं के रहने वाली, और कौशल्या के राम, और हम सब के भांचा राम, हम लोग उस रूप में जानते हैं। राम के नाम से वोट नहीं मांगते, हमारी श्रद्धा है, हमारी आस्था है, हम उसी पूछते हैं।
तो ये जो कार्यक्रम राम वन गमन पथ का, इस पर जो आलोचना होती है कि अरे आपने तो बीजेपी का मुद्दा चुराने की कोशिश की है।
देखिए, क्या है कि छत्तीसगढ़ को लोग पहले दो तीन चीज़ों से जानते थे। एक तो यहाँ बहुत सारे मिनरल्स हैं, बहुत सारे खदानें हैं। दूसरा नक्सल के नाम से जानते थे। जब से राज्य बना है तब से नक्सल और नक्सलवाद बढ़ा ही है। यहाँ बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जिससे जिसके कारण से छत्तीसगढ़ को जाना जाना चाहिए। पहली बात तो हमारी जो संस्कृति है, छत्तीसगढ़ की अपनी विशिष्ट परंपरा है, संस्कृति है, रहन सहन, खान पान, इतनी बोलियां हैं छत्तीसगढ़ में जिसके आप आप सोच नहीं सकते। बस्तर में जाइए तो हर आपको दस बीस किलोमीटर में अलग अलग बोलियां मिल जाएगी, आपको पचास किलोमीटर में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ यहाँ रामवनगमन पर्यटन परिपथ है। जहाँ बैठे हैं उसे पंद्रह किलोमीटर दूर पे आप जाएंगे, आरंग एक शहर है, आरंग विधानसभा भी और शहर भी है, बहुत पुराना है। वो एक जगह है जहाँ भगवान राम भी आए थे और भगवान कृष्ण भी वहाँ आए थे। मैं नहीं समझता कि और कहीं आपको पौराणिक कथाओं में आपको स्थान मिलेगा जिसमें राम और कृष्ण एक जगह गए हों, लेकिन छत्तीसगढ़ में वो स्थान है जहाँ राम भी गए थे और कृष्ण भी गए। तो हमारे छत्तीसगढ़ में राम वनगमन पर्यटन परिपथ भी है, भगवान कृष्ण के भी यहाँ अर्जुन के साथ आए थे, इसके भी कहानी आपको मिलेगी। फिर भगवान बुद्ध के सबसे बड़ा परिसर, मतलब दस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ, सिरपुर, इसी रोड पे, जहाँ नागार्जुन आए थे, यहाँ तपस्या की, यहाँ आयुर्वेद में बहुत सारे शोध किए। कितने लोगों को पता है?
तो ये सब चीज़ें हैं। जैसे हमने इसीलिए इसको बढ़ाने के लिए आदिवासी नृत्य महोत्सव कराया राष्ट्रीय स्तर पे, अब वो अंतर्राष्ट्रीय हो गए। छब्बीस देश के लोग आ चुके हैं अभी तक के। छब्बीस देश के जो आदिवासी आ, कलाकार हैं वो आए और यहाँ प्रदर्शन किए। और वहीं पूरे देश में हमारा पहला राज्य है जहाँ रामायण महोत्सव हमने कराया रायगढ़ में अभी कुछ दिन पहले, एक दो तीन जून को। तो हमारी जो हमारी जो पहचान है केवल उन दो कारणों से नहीं, पिछले सरकार ने कभी इन चीज़ों को बढ़ावा देने की कोशिश नहीं की। हम लोग उस हिसाब से अब छत्तीसगढ़ को दूसरे रूप से जानने लगे हैं लोग। तो ये हमारी उपलब्धि है कि छत्तीसगढ़ को सही रूप में पहचाना जाए, ये हमारी कोशिश।
और आपको ये तो छत्तीसगढ़ की पहचान हुई, आपकी पहचान सीएम बनने के बाद से, जैसा हमने कहा, एक तो लोकप्रिय कांग्रेस नेता के रूप में हुई देश भर में, और हाई कमान को डिफेंड करने में कोई भी जो वार आता है राहुल जी पर, प्रियंका जी पर, आप सबसे पहले उसको डिफेंड करने आते हैं, ऐसा क्यों?
देखिए, मेरी दो पहचान है। एक तो मैं छत्तीसगढ़िया हूँ, ये मेरी पहली पहचान। दूसरी पहचान मैं कांग्रेस के कार्यकर्ता हूँ। मेरी दो पहचान।
ये अभी मुस्लिम लीग वाले बयान पर भी आपने डिफेंड किया, मुस्लिम लीग सेकुलर है,
भाई ये जो मुस्लिम लीग अभी केरल में दिखाई दे रहा है वो दूसरा है। वो जो पुराने वाले जो जिन्ना की जो मुस्लिम लीग है उसके साथ तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी गठबंधन करके बंगाल में सरकार बनाई थी। तो संबंध इनके है भाई, हमारे नहीं।
लेकिन नाम में तो मुस्लिम है ना, नाम में ही जब धर्म का नाम है तो सेकुलर कैसे?
ठीक है भाई, ऐसा है, बहुत सारे संगठन हैं जिसके नाम से जुड़ा रहता है, तो इसके मतलब ये थोड़ी है कि वो वो, वो सांप्रदायिक हो गया। तो उनके कार्य भी है, उनके आप एजेंडा देखेंगे, आप उनके मैनिफेस्टो देखेंगे, उससे पता चलेगा। आपका नाम कुछ रख दे माता पिता तो आप क्या उसी प्रकार से हो जाएंगे? आपकी पहचान तो आपके कार्यों से होता है। एक तो नाम जिसे हम पुकारते हैं, दूसरा ये है जो आपके कार्य हैं उसे पहचान होती है।
तो फिर बजरंग दल बैन क्यों?
बजरंग बजरंग दल, बजरंग बली के नाम से आप गुंडागर्दी नहीं कर सकते। बजरंग बली ने दिखा दिया अभी किसके साथ हैं। भारतीय जनता पार्टी के लोग खूब बजरंग बली का नारा लगाए और रिजल्ट आया तो बजरंग बली सत्य के साथ हैं, धर्म के साथ हैं। और उन्होंने कर्नाटक ने दिखा दिया कि बजरंग बली किसके साथ हैं। बजरंग दल आप रखे रहो, बजरंग बली के रास्ते में हम लोग चल रहे हैं।
लेकिन बजरंग दल बैन होने वाला है क्या छत्तीसगढ़ में?
ये तो देखिए, एक राज्य ने घोषणा की है और दूसरे राज्य के मुख्यमंत्री से सवाल पूछ रहे हैं आप।
ये सवाल तो आपको कर्नाटक में पूछना था,
हम तो हम तो आपने कहा ना आप कांग्रेस के कार्यकर्ता, हम कांग्रेस के कार्यकर्ता से सवाल पूछ।
ठीक है ना।
हम्म
राष्ट्रीय स्तर पे जब चुनाव होते हैं तो अलग अलग राज्य के अलग अलग घोषणा पत्र हैं। राष्ट्रीय स्तर पे होगा तो उसके अलग घोषणा पत्र है, यदि छत्तीसगढ़ में होगा तो छत्तीसगढ़ के अपने अपने घोषणा पत्र है। अब मैं मतलब जिन राज्यों में धान उत्पादन नहीं होता और वहां मैं बोलूंगा हम धान खरीदेंगे तो बात थोड़ी बनेगी, लेकिन छत्तीसगढ़ में धान का उत्पादन होता है तो धान खरीदी होती है। अब मैं बोलूँगा, मैं ये कहूँ छत्तीसगढ़ में हम सेब का सेब की कीमत को इतना करते हैं, तो यहाँ सेब का उत्पादन तो होता नहीं भाई, वो हिमाचल में होगा यार या कश्मीर में होगा।
लेकिन हमने ये सवाल इसलिए आपसे मुख्यमंत्री जी पूछा क्योंकि जब हमने ये पूछा कि क्या आप चेहरा होंगे दो हज़ार तेईस का, तो आपने राजस्थान का एग्जाम्पल दिया,
नहीं, देखिए
वो आप कॉन्फिडेंट थे।
दोनों सवाल अलग अलग हैं भाई, दोनों सवाल को क्लब मत करिए और दोनों सवाल के उत्तर अलग अलग हैं। वैसे एक सवाल के बहुत सारे उत्तर हो सकते हैं, है ना, सवाल एक है लेकिन उत्तर बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन दो सवाल को क्लब मत करिए
अच्छा, फिर थोड़ा इसे घुमा के पूछ लेते हैं।
जी।
मुस्लिम लीग को आपने कहा कि कार्य से पता चलता है कि आप सांप्रदायिक हैं या नहीं है, तो बजरंग दल की कार्य प्रणाली पे फिर बता दीजिए कि वो सेकुलर या हाँ।
फिर एक चीज है, सुनिए मैडम, एक चीज एक, एक चीज है, हाँ, ये केरल तक के सीमित है मुस्लिम लीग, वहाँ कांग्रेस के साथ गठबंधन है वहाँ स्थानीय तौर पे। बजरंग दल सब जगह है। बजरंग दल के बारे में ये है कि जितने छटे हुए लोग हैं वही लोग आते हैं, जब लड़ाई झगड़ा करना होता है तभी आते हैं, जब यहाँ किसी हमला करना है तब वो पहुंचते हैं, हिंसा करना है तब पहुंचते हैं। अरे बजरंग बजरंग बली के से बड़ा कोई ध्यानी नहीं, बजरंग बली से बड़ा कोई ज्ञानी नहीं, बजरंग बली से बड़ा कोई भक्त नहीं, और उससे बड़ा कोई बलशाली नहीं। तो बजरंग बली वो हैं, और जिस नाम से आप रखे हो उनका कृत्य देखो ना, वहां ज्ञान है, न बल है, न ध्यान है, न भक्ति है, तो आप में समानता कहाँ है
ये बताइए, हम आपको थोड़ा सा पीछे ले चलते हैं यूथ कांग्रेस के दिनों में।
जी?
तो यूथ कांग्रेस के समय आपने कुछ ऐसा सोचा था जो आपने सीएम बन के इंप्लीमेंट किया?
देखिए ऐसा है कि हम लोग तो कभी राजनीति में रा, हम, बेसिकली हम लोग किसान हैं, गांव में खेती करते थे, पढ़ लिख के गए, साइंस कॉलेज से निकले, खेती करने शुरू कर दिए। जो समय बचता था लोगों के हित में, गांव वालों के हित में, कभी किसी कार्यालय में कोई काम अटका है तो वहाँ चल देते थे, बात कर लेते थे। कभी खेतों में पानी नहीं पहुँच पा रहा था तो किसान आंदोलन कर लेते थे। फिर राजीव जी रा, राजनीति में आगमन हुआ तो उससे प्रेरित हुए, हम लोग यूथ कांग्रेस में जुड़ गए और इस प्रकार से सफर शुरू हुआ। कोई सोच के नहीं आए थे हम कि अब मुख्यमंत्री बनेंगे तब ये करेंगे। हम तो, हमारे परिवार में कोई विधायक नहीं था मेरे पहले, मैं पहला विधायक हूं। तो ये जरूर सोचते थे जब स्कूल में हम लोग पढ़ते थे, पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी के जो क्षेत्र के विधायक आते थे, लंबी लंबी भाषण देते थे, हम लोग ऊब जाते थे। तो मैं कोशिश ये करता हूँ कि लंबी भाषण ना हो ताकि पब्लिक ना उबे। दूसरी दूसरी बात यह है कि जो सुविधाएं, मैं सोचता था कि जो सुविधाएं शहर में है वो सुविधाएं गांव में क्यों नहीं है। सरकार तो वही है, हम लोग भी मतदाता हैं, हम लोग भी वोट देते हैं, तो वो सुविधा हमको गांव में मिलना चाहिए, वो संपन्नता हमारे गांव में होना चाहिए। ये जरूर सोचता था मैं। जब हम शहर में आते थे तो स्ट्रीट लाइट भी, सड़कें भी, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें भी, ये सब दिखते थे। गांव में वो सब चीज़ों का अभाव होता था। तो ये बात मन में रहता था कि कि ये अंतर नहीं होना चाहिए, गांव में भी सारी सुविधाएं होनी चाहिए। तो कोशिश हमारी ये है कि इन साढ़े चार सालों में कि गांव के लोगों को संपन्न बनाने का काम हमने किया, चाहे किसान हो, मजदूर हो, चाहे लघु उपज के संग्रहण करने वाले हो, संपन्नता तो गांव में आई है।
तब यूथ कांग्रेस में तब भी दो गुट थे,
देखो, जिस नेता के साथ जुड़ गए तो उसके गुट का कहलाया कोई, भाई मेरे हर नेता से संबंध नहीं हो सकते। देश में आज मैं मुख्यमंत्री हूँ, लेकिन क्या सभी देश के सभी नेताओं से मेरे संबंध अच्छे हैं या सभी से खराब हैं, ऐसे नहीं। मैं किसी नेता से जुड़ गया तो समझ लीजिए फिर मैं उसके गुट का हो गया, ये है। लेकिन गुटबाजी एक्चुअल में नहीं है।
यहाँ पे सरकार में तो है,
लोग भाई कोई कार्यकर्ता किसी नेता से जुड़ गया, अब मान लो सुकमा कोंटा का आदमी कोई बलरामपुर के नेता से संपर्क में तो आएगा नहीं, वो उसी से होगा, प्रदेश स्तर के नेता उससे जुड़ जाएंगे। तो उसी प्रकार से था। मध्य प्रदेश में हम लोग थे तो दिग्विजय सिंह जी भी थे, माधवराव सिंधिया भी थे, अर्जुन सिंह जी थे, और हमारा कमलनाथ जी और हमारे श्रीनिवास तिवारी जी, बड़े बड़े नेता थे। लेकिन हम लोगों के पास जो संपर्क, जिसके संपर्क में हम लोग आ गए, जिसके वक्तव्य हम लोगों को अच्छे लगते थे, हम उन, उनके साथ जुड़ गए, तो वो समझ लीजिए फिर उसका गुट हो गया। ऐसा कुछ नहीं है।
पब्लिक में कोई मिसकम्युनिकेशन नहीं होता इससे?
जब आप ल, वो यदि सौहार्दपूर्ण वातावरण रहे तब तो कोई बात नहीं, यदि प्रतिद्वंद्विता आ गई और कटुता आ जाए तब फिर वो नुकसानदायक हो जाता है।
क्षेत्रीय स्तर पर दो गुट दिखाई देते हैं, राष्ट्रीय स्तर पर दो चेहरे दिखाई देते हैं, rahul gandhi, priyanka gandhi, दोनों में से कौन?
क्या चीज?
आप आप क्योंकि हम्म
अभी तो हमारे खड़गे जी नेता हैं, खड़गे जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं।
तो कर, कर नहीं, चुनाव चुनाव किसके नाम पर लड़ा जाएगा अगला लोकसभा वाला?
वो तो पार्टी तय करेगी।
आप क्योंकि दोनों के करीब माने जाते हैं, राहुल के भी और प्रियंका के भी।
देखिए एक चीज है, जब राहुल जी इस्तीफा दिए थे राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से, तब भी मुझे अनेक चैनलों में, अनेक मीडिया हाउस के द्वारा बहुत सारे कार्यक्रम किए गए और मुझसे सवाल पूछा गया।
हम्म
उस समय भी मेरा जवाब वही था और आज भी जवाब मेरा वही है कि यदि व्यक्तिगत तौर पे bhupesh baghel से पूछा जाए तो मैं यही कहूँगा कि rahul gandhi को ही चेहरा बना के चुनाव लड़ा जाना चाहिए।
लेकिन सीएम साहब, फिर rahul gandhi यात्रा लेकर छत्तीसगढ़ क्यों नहीं आते?
रास्ते में नहीं पड़ा इस कहाँ से, अब छत्तीसगढ़ खिसका नहीं सकते थे हम लोग।
आपने कभी कहा, आमंत्रित किया कि आप?
और राष्ट्रीय स्तर पे जितने बार rahul gandhi जी छत्तीसगढ़ आए हैं उतना कोई नेता नहीं आया है हमारे कांग्रेस में।
अब जो ये दूसरा लेग बन रहा है रास्ता का, यात्रा का, इसमें आप कोशिश करेंगे यहां से निकले?
मैं सुन रहा हूं आप ही लोगों के मुंह से कि दूसरी यात्रा भी निकालने वाले हैं, मुझे जानकारी नहीं है। यदि बनता है तो फिर निश्चित रूप से बीच में ही आएगा।
हमने तो आप ही लोगों से सुना, मतलब कांग्रेस के लोगों से सुना।
नहीं, आप दिल्ली से आए हैं ना, मैं दिल्ली बहुत दिन हो गए नहीं गया हूं।
हाँ, ओहो। <laughs> अच्छा, दिल्ली की आपने बात की, आ, वो वहां पे फ्री बिजली देते हैं दिल्ली वाले, दिल्ली की सरकार वाले, तो आप कहते हो ये फ्री भी है और ये ऐसा नहीं होना चाहिए, वैसे नहीं होना चाहिए, लेकिन आप भी तो यहाँ पे दे रहे हो, बेरोजगारी भत्ता दे रहे हो, ये सब दे रहे हो, तो उनकी पॉलिटिक्स गलत और आपकी सही क्यों?
नहीं, आप तो भाजपा वालों की तरफ बोल रहे हैं, दिल्ली वाले नहीं बोल रहे हैं।
नहीं, जो दिल्ली वाले भी फ्री में दे रहे हैं बिजली, जो स्कीम चलाई थी उन्होंने, उसी तरह आप भी तो।
देखिए, यदि बिजली की बात करेंगे तो छत्तीसगढ़ में या मध्य प्रदेश में, अनडिवाइडेड मध्य प्रदेश में ही शुरू हो गया था।
हाँ हाँ,
यदि गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन कर रहे हैं तो तीस परसेंट तीस यूनिट तक की बिजली फ्री। ये तो गरीबी रेखा के नीचे वालों को पहले से मिलता था जब मध्य प्रदेश में थे तब। उसी समय आ, आप देखेंगे कि जो पाँच हाउस पावर और तीन हाउस पावर तक के बिजली बिल में छूट दिया गया था ताकि किसानों को सुविधा हो सके, किसान बढ़ सके, क्योंकि सिंचाई का रकबा, सिंचित रकबा छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश में कम ही था, तो इसलिए उनको सुविधाएं दी गई। तो वो ये कोई केजरीवाल ने शुरू नहीं किया है, बहुत पहले से अर्जुन सिंह जी के समय से, फिर दिग्विजय सिंह, मोतीलाल वोरा, दिग्विजय सिंह, सबके समय से चला आ रहा है।
ये बताइए, क्योंकि वो वो अपने दिल्ली मॉडल की बात करते हैं, एक गुजरात मॉडल चल ही रहा है, आप छत्तीसगढ़ मॉडल बोलते हैं, अब ये छत्तीसगढ़ मॉडल है क्या?
देखिए, जो गुजरात का मॉडल मैंने देखा नौ दस सालों में, उसमें ये हुआ है कि लोग जो उसकी स्थिति थी उसमें उसकी स्थिति और कमज़ोर होती गई। कुछ लोग हैं वो बड़े मजबूत होते गए।
और गुजरात मॉडल ये है कि आम जनता के जेब से पैसा निकाल के कुछ चंद लोगों के जेब में डाल दिया जाए, ये गुजरात मॉडल। छत्तीसगढ़ मॉडल ये है कि छत्तीसगढ़ के खजाने के पैसा है वो छत्तीसगढ़ के लोगों का है, और इसलिए खजाने का पैसा किसानों को, मजदूरों को, युवाओं को, महिलाओं को, वंचित वर्ग के लोगों को हम दे रहे हैं। तो यहाँ आम जनता है वो मजबूत हुआ है। उसका उदाहरण मैं दूंगा कि पूरे देश में कोरोना काल में मंदी का असर था। आप खुद अनुभव करें, मीडिया हाउस से जुड़े हुए हैं, मीडिया हाउस की हालत खराब थी, बहुत सारी छटनी भी किए, बहुत सारे लोगों की सैलरी में कटौती की गई, सांसदों के सैलरी में कटौती की, एम पी लेड में कटौती कर, बंद कर दिया गया। लेकिन छत्तीसगढ़ में ना हम छत्तीसगढ़ विधायकों की सैलरी कम किए, न कर्मचारियों की सैलरी कम किए, बल्कि उस समय जरूरतमंद लोग हमारे किसान हैं, उसको राजीव गांधी किसान न्याय योजना का पैसा पहला किस्त पंद्रह सौ करोड़ रुपये किसानों के खाते में डाला। और उस समय मनरेगा शुरू किया, बहुत लोग हाई कोर्ट पहुंचे, भाई इसको रुकना चाहिए मनरेगा में, और छब्बीस लाख लोगों को मनरेगा के माध्यम से गरीब लोगों को लाभ पहुंचाने का काम किया। तीसरी बात मैं और बताना चाहूँगा कि छत्तीसगढ़ वनाच्छादित है और लघु वनोपज खरीदी का समय वही रहता है, मार्च अप्रैल में आप देखेंगे तेंदू पत्ता संग्रहण करते हैं, इमली का है, महुआ का, आम का भी सीजन रहता है, तो इसको संग्रहण करते हैं। उस समय लॉकडाउन में कोई खरीदी नहीं हो रही थी, सरकार ने उसका समर्थन मूल्य बढ़ा के खरीदी किया, मतलब हर वर्ग के लोगों के जेब में पैसा पहुंचाने का काम किया। एक तरफ लोग डरे हुए थे, सहमे हुए थे, तो सबकी चिंता ये थी कि हमारा परिवार कैसे चलेगा। और उस समय छत्तीसगढ़ सरकार ने तीन महीने का राशन एक साथ पहुंचाने का सबसे पहला निर्णय हमारा है छत्तीसगढ़ का, राशन भी पहुंचाया और लोगों की जेब में पैसा भी पहुंचाया, तो आर्थिक रूप से कम से कम निश्चिंत रहे छत्तीसगढ़ के लोग, ये काम हमने किया।
तो हम मान लें कि छत्तीसगढ़ का जो मॉडल है वो हिट है, क्योंकि आपके देखरेख में हिमाचल प्रदेश के चुनाव भी हाल ही में कांग्रेस जीती है। लेकिन जो पच्चीस सौ रुपये आपने युवाओं को जो बेरोजगार भत्ता शुरू किया है, आप आ, समझते हैं कि गेम चेंजर साबित होगा वो आगे आने वाले चुनावों में?
नहीं देखिए, मैं जब ये बेरोजगारी भत्ता बांटा उस समय भी मेरा बयान पढ़ लीजिएगा, मैं बेरोजगारी भत्ता दे के खुश नहीं हूँ। मैंने ये कहा, मुझे खुशी तब होगी जब उस उस व्यक्ति, उस नौजवान के हाथ में रोजगार होगा, उसके हाथ में रोजगार होना चाहिए। और उसके लिए मतलब केवल बेरोजगारी भत्ता दे दिए और हमारे दायित्व खत्म हो गया, ऐसा नहीं है। उसके बाद उसे ट्रेनिंग का प्रोग्राम शुरू होता है, और वो और उसके साथ साथ अभी अभी मैं गया था कोंडागांव जिला, वहाँ पाँच साढ़े पाँच सौ बच्चों को रोजगार का सर्टिफिकेट दिया। इधर बेरोजगारी भत्ता भी दे रहे हैं, इधर ट्रेनिंग भी कर रहे हैं, उसको रोजगार रोजगार भी उपलब्ध करा रहे हैं।
सर, शराबबंदी को लेकर ये शिद्दत सरकार की,
बिल्कुल सही बात है, शराब क्या नशाबंदी होना चाहिए,
तो इस सपने को कब पूरा करेंगे? तो आपके एजेंडे में भी था।
हम बहुत सही बात है। दो साल तो मेरे कोरोना में बीत गए, इस बीच में मैंने वही सोचा, देखा कोरोना काल एक ऐसा काल था जिसमें पूरे देश में लॉकडाउन था। लॉकडाउन होने के बावजूद भी शराब पहुंचती रही। हमारे यहाँ फैक्ट्री बंद है तो आपके दिल्ली के बगल में हरियाणा, वहां से गाड़ी आई, यहाँ पकड़ी गई। धार मध्य प्रदेश मतलब गुजरात के किनारे में है, धार के फैक्ट्री से शराब यहाँ पकड़ी गई। और उसके बाद सैनिटाइजर पी के लोग, कुछ लोग मर गए इसी राजधानी, हमारे राजधानी में। कुछ लोग हैं जो होम्योपैथिक जो सिरप है उसको पी के कुछ लोगों की जान चली गई। तो ये तो लैंड लॉक स्टेट है, सात राज्यों से घिरा हुआ है। तो ऐसे में यदि बंद करेंगे तो हाल गुजरात जैसे या बिहार जैसे जिसमें दर्जनों लोगों को मौतें हो रही है और एक बार नहीं कई कई बार हो रही है। तो भाई मैं ऐसी कोई योजना नहीं लागू करूंगा जिससे लोगों की जान जाए, चाहे वो लॉकडाउन की बात हो चाहे नोटबंदी की बात हो। आपने देखा कितने लोगों की जाने गई, कितने लोगों को रोजगार गया। तो मैं ऐसे काम नहीं करूंगा। जरूर मैं कह रहा हूं कि मैंने हमने घोषणा पत्र में डाला है और हम अभी भी उस वादे से अडिग हैं, लेकिन ये सामाजिक बुराई है और समाज के अभियान चला के इसको दूर करने का काम होना चाहिए। जब तक कि इसमें समाज में जागरूकता हम नहीं ला पाएंगे तब तक के मतलब मैं मुझे क्या है, मैं अभी बोलूँगा दुकानें बंद तो कल शटर बंद हो जाएगा, लेकिन उसके बाद जहरीली शराब पी के मरेंगे, फिर उसका क्या होगा?
लेकिन कोई रोड मैप तो तैयार हुआ होगा सरकार की तरफ से।
वो सोच रहे हैं, उसका अध्ययन भी कर रहे हैं और लगातार उसे सोच भी रहे हैं कि कैसे होगा, क्योंकि यदि समस्या है तो उसका समाधान भी है। तो समाधान की दिशा में लगातार कोई अच्छा आइडिया आप भी बता दीजिए, तो वो आइडिया मिले तो मैं लोगों को बात बताऊं कि ये अच्छी आइडिया, मैं news eighteen के कार्यक्रम में गया था और मेरी छोटी बहन बैठी हुई थी, उन्होंने बढ़िया आइडिया मुझे दिया, तो ऐसा दीजिए तो मैं निश्चित रूप से उसे लोगों से बताऊंगा और कहूंगा कि इसको लागू करें।
अच्छा, आपने सामाजिक मुद्दों की बात की। एक मुद्दा जो कुछ लोग कहते हैं कि सामाजिक है ही नहीं, सिर्फ उछाला जा रहा है, वो है, और कुछ लोग कहते हैं बहुत सीरियस मुद्दा है, वो है जबरन धर्मांतरण का, और उस पर राजनीति भी होती है। क्या इस तरह की बातें, और क्योंकि छत्तीसगढ़ राज्य में भी ये बार बार उठता है, ये चुनावों में लोगों पे असर डालती हैं? जब आप लोगों पे जाते हैं तो क्या कहते हैं लोग?
देखिए, एक चीज़ है कि धर्मांतरण का मुद्दा जो है ये भारतीय जनता पार्टी के द्वारा थोपा गया मुद्दा है, क्योंकि मैं भारतीय जनता पार्टी के लोगों को जब चुनौती देता हूं और महीनों से दे रहा हूं कि पंद्रह साल के कार्यकाल में सबसे ज़्यादा चर्च बने, तो चुप हो जाते हैं। उसके पहले उतने नहीं थे और उसके बाद नहीं बने, सबसे ज़्यादा बना उनके समय में। अब कोई भी आस्था का जो आ, केंद्र है वो तब बनेगा जब उसके मानने वाले रहेंगे। मान लो मैं हिंदू हूं तो मैं मंदिर बनाऊंगा, तो पहले हिंदू होना जरूरी है ना, तब तो मंदिर बनेगा। कोई यदि सिख है, सिख होना जरूरी है, तब तो वहां गुरुद्वारा बनेगा। तो उसी प्रकार चर्च तब बनेगा जब वहां उसके मानने वाले लोग होंगे। तो सबसे ज्यादा चर्च किसके समय बना? भारतीय जनता पार्टी के समय। तो इसका मतलब यह है कि धर्मांतरण उसके समय ज्यादा हुआ। जब इस आंकड़े की बात करता हूं तो चुप हो जाते हैं। दूसरी बात यह है, धर्मांतरण का मुद्दा जो है आखिर ये स्वीकृत कहां से होगा? राष्ट्रपति के हस्ताक्षर से। तो सरकार केंद्र में किसकी है भाई? क्यों नहीं कर लेते? डिलिस्टिंग का मामला हो चाहे धर्मांतरण का मामला हो, ये केंद्र का विषय है, पूरे देश में लागू कर लेना। भारतीय जनता पार्टी यहां क्यों हल्ला कर रहे हैं? लोकसभा अभी आने वाला है, उसमें बिल लाए, पारित करे, लागू कर दे। अरे भाई, दिल्ली सरकार ने, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपको ट्रांसफर करने का अधिकार है, दूसरे दिन अध्यादेश ले आए कि आप नहीं कर सकते, तो इसको भी कर लो भाई, कौन रोक रहा है आपको? भारी बहुमत है आपकी। राष्ट्रपति भी ऐसा था ही नहीं कि आपके आपके अध्यादेश को या फिर लोकसभा में पारित किए हुए बिल को आप हस्ताक्षर नहीं होगा। तो ये केवल राजनीति की, छत्तीसगढ़ में इनके पास कोई मुद्दा है ही नहीं एक्चुअल में। ना किसान उनके साथ है, ना मजदूर उनके साथ है, ना महिला उनके साथ है, ना युवा उनके साथ है, ना आदिवासी उनके साथ है, ना अनुसूचित जाति के लोग हैं। वो गाय के नाम से वोट मांगते थे, वो भी छूट गया। राम के नाम से वोट मांगते थे, वो भी छूट गया, क्योंकि पंद्रह साल सरकार में रहे, राम वनगमन परिपथ में एक ईंट भी नहीं रखा। हम तो लगातार मना रहे हैं, तो सब कुछ छूट गया। तब एक बच गया धर्मांतरण और सांप्रदायिकता, वो लव जिहाद वाला मामला आया था। मैं बोला इस भाई गरीब लोगों के बीच में यदि हो जाए प्रेम तो वो जिहाद हो गया, और इनके घर के बच्चे करते हैं तो क्या होता है, फिर लव हो जाता है। आंदोलन क्या गरीब परिवार के, मतलब गरीब लोग ही इनके राजनीतिक हथियार हैं, और इसके घर के बच्चे करते हैं उसमें आंदोलन क्यों नहीं करते? भारतीय जनता पार्टी बड़े नेता की बेटी, शादीशुदा बेटी दूसरे घर में बैठी हुई है, एक मुसलमान के घर में, उसमें आंदोलन क्यों नहीं कर रहे हैं भाई? तो उसमें चुप हो जाते हैं। जितने बड़े नेता देखो दिल्ली में, कोई मंत्री बनाए, कोई सांसद बनाए, कोई विधायक बनाए, तो वहां क्यों आंदोलन नहीं करते? आम जनता को बता रहे हैं कि आप नहीं कर सकते, इनको अधिकार है लव जिहाद करने का, ये करेंगे। जितने बड़े नेता भारतीय जनता पार्टी, देखो लाइन से, मैं नाम किसी की नहीं ले रहा हूं, सब बड़े नेताओं के दामाद आपको मिल जाएंगे।
उसमें आंदोलन देश भर में क्यों नहीं होता? मैं मेरा सवाल ये है। तो हम तो महात्मा गांधी के मानने वाले हैं, करने से पहले, बोलने से पहले करने हैं, काम करके बताओ। जैसे गांधी जी कहते हैं ना, मेरा जीवन ही मेरा संदेश है। तो हम लोग उस प्रकार से नहीं है, मतलब पर उपदेश कुशल बहुत रहे, आपके लिए दूसरी और मेरे लिए दूसरा। अभी कानून देख लीजिए, टेनी मिश्रा के लिए अलग, आम जनता के लिए अलग, वो क्या भूषण है एक, ब्रिजभूषण के लिए अलग और पहलवानों के लिए अलग। तो ये नहीं चलना चाहिए। आप सत्ता में हैं, शासन में हैं, तो आप जो अपेक्षा आप दूस, दूसरों से करते हैं वो आपको आपको व्यवहार वैसे ही होना चाहिए।
आप कह रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में बीजेपी के पास कोई मुद्दा नहीं है, क्या यही वजह है कि आप ये भी कहते हैं कि ईडी की कार्रवाई इसीलिए हो रही है?
जी हाँ, वो ईडी के अधिकारी ये बोलते हैं कि हमारे इस भरोसे कैसे चुनाव लड़ लेंगे भाई, वो तो बूथ में नहीं जाएगा वोट दिलवाने, वो कार्रवाई कर सकते हैं, जबरिया जेल में ठूस सकते हैं, भेज सकते हैं, गिरफ्तार कर सकते हैं, छापा डाल सकते हैं, बदनाम कर सकते हैं, लेकिन बूथ में तो भारतीय जनता पार्टी के लोगों को जाना पड़ेगा ना, मतदाता के पास उसी को जाना पड़ेगा, ईडी वाले तो नहीं जाएंगे, ईडी के भरोसे चुनाव नहीं लड़ सकते।
आपने परिवार की बात की, आप यहाँ और कांग्रेस पे इल्जाम लगता है कि कांग्रेस में राजनीति जो है वो परिवारों के सहारे चलती है। आपका परिवार भी आगे राजनीति में आएगा या नहीं? आप यहाँ फुल स्टॉप करेंगे?
देखिए, कांग्रेस में केवल गांधी परिवार पर ही परिवारवाद का आरोप लगाते हैं लोग। बचत राजनाथ सिंह की बेटा विधायक है, वसुंधरा राजे बेटा भी राजनीति में है, परिवारवादी ज्योतिरादित्य सिंधिया जी का आप ले आए ले आए ना, और एक को मंत्री बना दिए उत्तर प्रदेश में हमारी पार्टी से ले जाके। कितने ऐसे लोग हैं इसी छत्तीसगढ़ में। रमन सिंह के बेटा सांसद बना था कि नहीं बना था? बलीराम कश्यप के बेटा, दो दो बेटा, एक सांसद बना एक मंत्री बना। छत्तीसगढ़ में अनेक उदाहरण दे सकता हूं। तो ये परिवारवाद के केवल आरोप लगाते हैं, वो केवल गांधी, इनकी तकलीफ गांधी परिवार से है, इनको तकलीफ गांधी शब्द से है, चाहे वो महात्मा गांधी हो, चाहे इंदिरा जी हो, चाहे राजीव जी हो, चाहे राहुल जी हो, चाहे प्रियंका जी हो, तकलीफ उनसे ही से है।
क्या क्या तकलीफ?
और जहां तक मेरी बात है तो मैंने तो भाई ऐसा है कि मेरे बच्चों को मैंने पढ़ा लिखा दिया, मैं किसान हूँ तो मेरे बेटे को मैंने खेती किसानी सिखा दिया है, उसकी शादी कर दी। अब वो स्वतंत्र हैं कि वो राजनीति में आए कि ना आए, वो जाने, उसका काम जाने। मैंने तो उसको पालक के हैसियत से, पिता के हैसियत से मैंने उसको पढ़ने लिखने के लिए पूरा अवसर दे दिया। अपने जो पारंपरिक जो धंधा है खेती, उसको मैंने सिखा दिया, स्कूल के समय भेज दिया था खेत। मेरा एक ही लड़का है, तीन लड़कियां हैं और सब अपने अपने जगह स्टेब्लिश हैं। उसके बाद आगे क्या करना है अपने जीवन के बारे में उनको निर्णय लेने का हक है, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? कि केवल राजनीतिज्ञ है इसलिए उसके बच्चों को अपने बारे में फैसला लेने का अधिकार नहीं, ये तो गलत है ना। वो ले सक्षम है।
अच्छा, सुना है आप, और आप हमेशा कहते हैं कि मुझसे ये पूछ लिया करो कि गाना कौन सा पसंद है, गाने के लिए ना कहा करो, तो आजकल कौन सा गाना पसंद आ रहा है आपको?
आजकल तो बढ़िया भजन सुने हम लोग, रामायण रामायण महोत्सव में।
bhupesh baghel जी, यही अंदाज है जो आपको लोकप्रिय बनाता है, चाहे आप मंच पर माने ना माने, लेकिन जनता यहाँ देख रही है और समझ रही है। बाकी शुभकामनाएं आपको चुनाव के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ यहाँ इस मंच पर आए।
कैसा लगा? कोई सुझाव है तो देना है,
ये तो सुझाव तो वो देंगे, तो बंद करवाना चाह रहे हैं।
बैठना है।
तो news eighteen India open mic Chhattisgarh के इस मंच पर।